हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक नए वीडियो में। और आज हम सीखेंगे कुछ ऐसे कमाल के डब्ल्यू एच फैमिली जो आपके डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत ही यूजफुल होने वाला है। फ्रेंड्स, हम अपने डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत ही ज़्यादा डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करते हैं और आज हम कुछ ऐसे डब्ल्यू एच फैमिली को सीखेंगे जो हम कहीं ना कहीं आम तौर पे, यानी कि हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा इन सारे डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इसमें नियर अबाउट हम सेवन डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स को सीखेंगे, एक के बाद एक करके बहुत सारे एग्जाम्पल्स को देखने वाले हैं और कैसे हम अपने कॉन्वर्सेशन में यूज़ करते हैं आज हम देखेंगे इस वीडियो में। Well, hi everybody, it's me Amar and I welcome all of you with one more English lesson on Speak Angrezi, जहां आप सीखते हैं how to speak English. So friends, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड से। और जो हमारा सबसे पहला डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड है वो है वाई। यस फ्रेंड, आपने बिल्कुल सही सुना, हम वाई को सबसे पहले सीखेंगे और वाई का मतलब होता है क्यों, यानी कि हिंदी का क्या मतलब हो गया क्यों। वाई का हम यूज़ करते हैं टू नो अबाउट रीज़न, यानी कि किसी भी रीज़न के बारे में जानने के लिए हम यूज़ करते हैं वाई का। एग्जाम्पल के लिए, तुम क्यों बोल रहे हो, वाई आर यू स्पीकिंग. मेरा भाई आ, क्यों गाली दे रहा है, why is my brother abusing. आप क्यों यहाँ पे गाना गा रहे हैं, why are you singing a song here. या फिर कुछ ऐसे, आ, तुम यहाँ पे क्यों English बोल रहे हो, why are you speaking English here. So friends, in this way आप बोल सकते हैं और बहुत सारे सेंटेंसेस को बना सकते हैं वाई से जुड़े। आ, अब फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की तरफ, यानी कि next W H family word की तरफ। और जो हमारा next W H family word है वो है वेयर। वेयर का मतलब होता है कहाँ। यस फ्रेंड, वेयर का हम जब भी हमको आ, किसी की I mean to know about a place, यानी किसी पर्टिकुलर प्लेस के बारे में जानना होता है तो हम यूज़ करते हैं वेयर का। जैसे आ, इन दिनों तुम कहाँ रहते हो, where does you live these days. या फिर जैसे आ, इन दिनों तुम कहाँ पे अंग्रेज़ी बोल रहे हो, where are you speaking English these days. इन दिनों तुम आ, कहाँ काम कर रहे हो, where are you working these days. या फिर कुछ ऐसे आ, मेरा भाई कहाँ रह रहा है, where is my brother living. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, आ, तुम्हारा घर कहाँ है, where is your house. So friends, in this way आपने देखा कि कैसे हम यूज़ किए अपने वेयर को। Now friends, moving to the next W H family word, और वो है हमारा व्हाट. यस फ्रेंड, व्हाट का मतलब होता है क्या। इसे हम कब यूज़ करते हैं, जैसे हमें to know, I mean to know about information, यानी टू सीक इन्फॉर्मेशन, किसी भी इंफॉर्मेशन के बारे में हमें जानना होता है तो हम यूज़ करते हैं व्हाट का। जैसे आपको बोलना हो आ, आपका नाम क्या है, व्हाट इज़ योर नेम. या फिर कुछ ऐसे टाइम क्या हुआ है, व्हाट इज़ द टाइम. या फिर कुछ ऐसे जैसे अगर आपको बोलना हो कि आ, तुम आ, तुम क्या करते हो, व्हाट डू यू डू.
एक और सेंटेंस देखते हैं, जैसे आपको बोलना हो कि आ, अगर आपको सपोज मुझ बोलना हो आ, तुम क्या कर रहे हो, what are you doing. तुम खाने में क्या बना रहे हो, what are you cooking in the food. So friends in this way आप यूज़ कर सकते हैं व्हाट का। Okay, moving to the next W H family and that is how. Well, how हम तब यूज़ करते हैं जैसे आपको किसी I mean I mean to know about manner और और अ वे, यानी कि आपको कोई मैनर जानना हो, यानी कि किस तरीके से किस वे में, उस कंडीशन में हम यूज़ करते हैं हाउ का। जैसे आपको बोलना हो आ, जैसे आपको बोलना हो कि आ, आप ये काम कैसे कर रहे हो, how are you doing this work, या फिर के, कुछ ऐसे आप कैसे हो, how are you, या आ, जैसे आपको बोलना हो कि आ, तुम Angrezi कैसे बोल रहे हो, how are you speaking English. एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे आपको बोलना हो, एक और देखते हैं, आप कैसे चिल्ला रहे हैं, how are you crying, या फिर कुछ ऐसे आपका भाई कैसा है, how is your brother. So friends in this way आप यूज़ कर सकते हैं हाउ का। ओके, अब फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने next W H family word की तरफ, और वो भी बिल्कुल आसान है। और हमारा जो next W H family word है वो है when. Yes friend, when का मतलब होता है जैसे कब। आ, इसको हम तब यूज़ करते हैं यानी कि to know about time और डेट, यानी कि जब भी आपको टाइम और डेट के बारे में जानना होता है तो हम यूज़ करते हैं When का। जैसे आपको बोलना हो कि आप स्कूल कब जा रहे हैं, when are you going to school, या फिर जैसे आप Angrezi कब बोल रहे हैं, when are you speaking English. मेरा भाई यहाँ पर English कब बोल रहा है, तो इसे हम कैसे बोलेंगे, when is my brother speaking English here. या फिर कुछ जैसे अगर आ, आपको बोलना हो कि आप दिल्ली कब जाते हैं, when do you go to Delhi. या एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे आपको बोलना हो कि मेरा भाई यहाँ पर गाली कब दे रहा है, तो when is my brother abusing here. So friends in this way आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स को बना सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं When से रिलेटेड, जैसे आप अपने मन में सोचिए जरा सा, जैसे आपको बोलना हो कि तुम्हारा तुम्हारा पार्टी कब है, when is your party. तुम्हारा बर्थडे कब है, when is your birthday. So friends in this way हमने देखा When का हम कैसे यूज़ करते हैं। Okay, now moving to the next W H family word, और जैसे कि हमारा जो हमारा next W H family word है वो है who. Yes friends, please repeat after me, वो है हु। हु का मतलब होता है कौन। आ, जैसे इसको हम बोलते हैं to know about a person, यानी कि किसी भी पर्सन के बारे में जानना हो तो उस कंडीशन में हम यूज़ करते हैं हु का। जैसे आपको बोलना हो कि आ, ये कौन है, who is he, या फिर कुछ ऐसे तुम कौन हो, who are you. तुम्हारा भाई कौन है, who is your brother, या फिर जैसे तुम कौन बोल रहे हो, who are you speaking. So friends in this way आपने देखा कि हमने कैसे यूज़ किया हु का। फ्रेंड्स ये सारे जितने भी डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स हैं इन्हें यूज़ करना हमारे डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत ही आई मीन आसान है। वेल, अगर आप इन पे अच्छे से कमांड बना लेते हैं तो बहुत ही आसान होगा English बोलना। Okay, now friends moving to the last W H family and our last family, I mean our last W H family is whose. Yes friends, हमारा जो लास्ट डब्ल्यू एच फैमिली है वो है हुज। हुज का मतलब होता है किसका।
जैसे आपको बोलना हो कि ये लैपटॉप किसका है, तो हुज लैपटॉप इज़ दिस. ये चार्जर किसका है, हुज चार्जर इज़ दिस. ये ये किताब किसका है, whose book is this. So friends, in this way आपने देखा हमने हुज का कैसे यूज़ किया। फ्रेंड्स, बेसिकली मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि ये सारे डब्ल्यू एच जितने भी फैमिली मैंने आपके सामने पुट किया, जितने भी मैंने डब्ल्यू एच फैमिली को बोला, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगर if you are a beginner and if you I mean if you want to know about English more and more and if you need you you need practice and practice, then just just work I mean just first work on these all WH family words, because these all WH family words will enhance your speaking skill, will enhance your uh, English. So try to use these all WH family in in your daily conversation. Definitely uh, you would be able to speak English fluently. Uh, friends, इन सारे WH family words पे आप क्या करिएगा कि बहुत सारे सेंटेंसेस को प्रैक्टिस करिएगा अलग अलग टेंस के अकॉर्डिंग। अगर हमारा अगर हमारा जो सेंटेंस वो प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करिए, अगर हमारा सेंटेंस पास्ट में है तो उसको पास्ट के अकॉर्डिंग उन, उन्हें एक्सप्रेस करिए, और अगर हमारा सेंटेंस फ्यूचर में है तो फ्यूचर के अकॉर्डिंग आप वो एक्सप्रेस कर सकते हैं। सब मिलाकर फ्रेंड्स, इन पे जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे डेफिनेटली आप इन सारे डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स को अपने कॉन्वर्सेशन में बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। So friends, please tell me some examples related to these all family words in the comment section. I will wait for you and I will read all your comments. Till then, keep practicing as much as you can, and I always say, stop wishing, start speaking.